आप लोगों को एक बात बताऊँ कि जब एग्ज़ाम होता है ना, कोई भी एग्ज़ाम, प्रीलिम्स हो, खासकर ये बात जब भी आती है दिमाग में जब प्री एग्ज़ाम होता है कि यार काश एक महीना और मिल जाए, काश दो महीने और मिल जाते तो हमारी तैयारी पूरी हो गई होती, काश मेंस में कमीशन ने समय नहीं दिया। और ये सब चीज़ें ना स्वाभाविक है, मतलब जब भी नोटिफिकेशन आएगा, जब भी प्री एग्ज़ाम होगा, जब भी मेंस एग्ज़ाम होगा, तो ये ज़रूर आता है। अब इससे कैसे बाहर निकले, मतलब हड़बड़ी, एंजाइटी, जब एग्ज़ाम आते हैं तो हम लोग फेस नहीं कर पाते और most of the 80% students exam को फेस ही नहीं कर पाते, डर की वजह से इग्नोर कर देते हैं और उन्हें घबराहट होने लगती है। हड़बड़ी में उन्हें ऐसा लगता है अरे यार ये भी छूट रहा है, अरे यार ये भी छूट गया, भाई सिलेबस ही पूरा नहीं हुआ, भाई तू तो रिवीजन कर रहा है, यहाँ तो पूरा ही नहीं हो पाया, पढ़ ही नहीं पाए। एक बात आप लोगों से बोलूँ, यूपी judiciary का नोटिफिकेशन आने वाला है और आप लोगों के पास अभी जो समय है यही सही समय है सिलेबस पूरा करने का, रिवीजन करने का। इसलिए प्यारे साथियों, nine minor act, GS paper और law के मेजर माइनर सब्सटेंटिव प्रोसीजर और लोकल एक्ट, अभी एक टाइम टेबल बनाइए, तीन तीन दिन का, तीन तीन दिन के टारगेट बनाइए और उन्हें फिक्स करिए और एक एक चैप्टर को वन बाई वन सब्जेक्ट के द्वारा कंप्लीट करिए, वरना तो फिर आप सबकी तरह एग्जाम डेट आएगी और फिर यही जो सिचुएशन मैंने आपको अभी बताई थी वीडियो के स्टार्टिंग में, यही आपके बन जाएंगे और फिर ना आप घर के रहेंगे ना बाहर के रहेंगे। इसलिए एक एक सब्जेक्ट को उठाइए और डेली आप टारगेट सेट करिए। पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होगा, ये मैं बता रहा हूँ। सिलेक्शन होगा सही रणनीति से, सही एक, एक बेहतर स्ट्रेटेजी के माध्यम से, और वो आपको खुद बनानी पड़ेगी। याद रखना, रणनीति हमेशा अपनी काम आती है, क्योंकि इस युद्ध के जो योद्धा हैं वो आप हैं। इसलिए डेली आप लोगों को तीन चार तरीके से अपनी रणनीति को एग्जीक्यूट करना है, यानी रीडिंग तो करनी ही करनी है आप लोगों को, रीडिंग के साथ साथ आपको राइटिंग भी करनी है और राइटिंग के साथ साथ आप लोगों को रिवीजन भी करना है और रिवीजन के साथ साथ आप लोगों को क्या करना है, कंसाइज नोट्स मेकिंग आप लोगों को ज़रूर करनी है। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप लोगों को क्या हमेशा फोकस करना है, किस पर फोकस किस पर करना है, आपके एग्जाम पर। छोटे-छोटे गोल सेट करिए, जैसे तीन-तीन दिन के, कि भाई तीन दिन में आईपीसी के एमसीक्यू कंप्लीट करने हैं, भाई तीन दिन में एविडेंस एक्ट के आई एमसीक्यू कंप्लीट करने हैं, मेंस के रोज डेली पाँच क्वेश्चन तो लिखिए। मेरा फार्मूला है Target for IQ का फार्मूला है twenty page per day formula mains, जो इसे कर लेगा मेंस कभी नहीं रुकेगा। पहले एक सब्जेक्ट को लीजिए, एक को करें तो सही दो तीन दिन, फिर आपको सेटिस्फेक्शन भी फील होगा, यार लगेगा कि हाँ भाई हमने कर तो लिया। पॉलिटी को उठा लीजिए, आपको लगता है कि डिफिकल्ट सब्जेक्ट है, आप इसके लिए एक रास्ता और बना सकते हैं। मान लीजिएगा बहुत बच्चों को क्या है कि उन्हें आईपीसी बहुत पसंद है, आईपीसी के एक एग्जांपल ले रहा हूँ, एविडेंस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बिल्कुल पसंद नहीं है, जैसे जूरिस मान लीजिए, तो जूरिस मान लेते हैं कि जूरिस बहुत बच्चों को पसंद नहीं है, तो आपको क्या करना है, आप लोगों को क्या करना है कि अपना पूरे दिन के सेशन में आईपीसी को रखो, पूरे अपने टाइम टेबल में इन दोनों को मर्ज कर दो कि भाई अगर हम दो घंटे आईपीसी को दे रहे हैं तो भाई हम आधा घंटा या एक घंटा जूरिस को भी देंगे। बिकॉज क्यों, एक आपने इजी सब्जेक्ट ले लिया और एक आप थोड़ा सा टफ सब्जेक्ट ले रहे हो, इससे क्या होगा, दोनों चीजें आपके साथ के साथ तैयार हो जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से सेट बनाइए, डेली अपना हंड्रेड या टू हंड्रेड एमसीक्यू का टारगेट रखिए, डेली ज़्यादा भी नहीं, ट्वेंटी भी नहीं तो टेन नहीं तो कम से कम फाइव पेज आप प्रीवियस ईयर के पेपर लिखिए। और कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं तो कम से कम तीस सालों के, थर्टी ईयर्स के, और थर्टी ईयर के मान लीजिएगा कहीं नहीं भी मिल पा रहे तो जैसे मान लीजिएगा यूपी judiciary की तैयारी कर रहे हैं तो इन्हीं सब्जेक्टों के आप अदर स्टेट के, जैसे दिल्ली के, हरियाणा के, राजस्थान के, एमपी के, छत्तीसगढ़ के, झारखंड के, बिहार के आईपीसी के प्रीवियस निकालिए। सिंगल्स की बुक्स मिलेगी, घटना चक्र है आपके पास, परीक्षा मंथन है, और भी बहुत सारी बुक्स हैं जहां से आप एमसीक्यू प्रीवियस ईयर के ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। और याद फिर अगर आप तीस सालों के एमसीक्यू निकाल लेंगे, यकीन मानिए कोई सा भी एग्जाम आप लोगों का कभी नहीं रुकेगा। इसलिए प्यारे साथियों, हताश मत होइए, निराश मत होइए, और अभी बिल्कुल सही समय है जो आप अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि बाद में समय नहीं होगा, सिर्फ पछतावा होगा। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। एंड यदि कोई आपकी कोई क्वेरी है या फिर आपका कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। Target for IQ पे judiciary GS paper, minor act, local act के लिए बैचेस चल रहे हैं, तो आप लोग चाहें तो उसमें एनरोल हो सकते हैं, या हमारी test series RJS, RJS APO और राजस्थान judiciary के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है तो उसमें भी आप लोग एनरोल हो सकते हैं। जय हिंद।